Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, आज के वीडियो में मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक रिकली तथा जोन्स का वरिष्ठ नागरिक पुष्टि परीक्षण यानी Senior citizen fitness test को लेके आई हूँ। जैसे कि आज आपका 19 तारीख हो गया, 19 जुलाई, एंड 20 को मैं आपको कुछ करंट अफेयर्स बताऊंगी एंड 21 को आप एग्जाम देने जाएंगे। तो दोस्तों, जितना मेरे से हो सका है पूरा मैं करने की कोशिश की हूँ और I hope कि आप सबका एग्जाम अच्छा जाएगा। तो चलिए जानते हैं रिकली तथा जोन्स की वरिष्ठ नागरिक पुष्टि परीक्षण यानी Senior citizen fitness test जो वेरी इंपॉर्टेंट है, इसे क्वेश्चन हर बार पूछा जाता है, BPSC TI 2 में भी पूछा गया था। तो दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं कि इसको बनाया किसने था। तो इसको बनाया था रिकली तथा जोन्स ने और यह 60 साल से ज़्यादा आयु वर्ग के लिए यानी 60 प्लस वाले आयु वायु वर्ग के लिए आयु वर्ग के लिए होता है। और इसमें कितनी क्रियाएं आती हैं? तो इसमें 6 क्रियाएं आती हैं। ये कौन कौन सी 6 क्रियाएं हैं दोस्तों? ये 6 क्रियाएं हैं आपके। पहला है चेयर स्टैंड टेस्ट एंड दूसरा है आर्म कर्ल टेस्ट यानी बाजू मोड़ने का परीक्षण, तीसरा है chair sit and reach test, चौथा है बैक स्क्रैच टेस्ट और पांचवा है 8 foot up and go test and छठा है 6 मिनट वॉक टेस्ट। ठीक है, तो ये 6 के बारे में थोड़ा हम जान लेते हैं किसका क्या काम है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे चेयर स्टैंड टेस्ट के बारे में। किसके बारे में बात करेंगे? सबसे पहले बात करेंगे चेयर स्टैंड टेस्ट के बारे में। तो दोस्तों, चेयर स्टैंड टेस्ट जो है वह चेयर स्टैंड टेस्ट का उद्देश्य होता है चेयर पे बैठ के, चेयर पे बैठना फिर खड़े होना, बैठना खड़े होना, इस तरीके के क्रियाएं की जाती है जिसमें उद्देश्य होता है, पर्पज होता है शरीर के निचले भाग की शक्ति को मापन करना। क्या उद्देश्य होता है? शरीर के निचले भाग की शक्ति का मापन करना। ठीक है, यहाँ पे ये उद्देश्य होता है। एंड यह मुख्यतः पैरों की शक्ति शामिल होती है इसमें, जो सीढ़ियाँ चढ़ने, किसी वाहन में चढ़ने तथा उतरते समय, बाथ टब यानी स्नान करने वाला टब अथवा कुर्सी पर बैठने जैसे कार्य होती आवश्यक होता है। इसमें 44 सेंटीमीटर ऊंची कुर्सी होती है, ये भी याद रखिएगा। तो दोस्तों, क्या जाने आप, चेयर स्टैंड टेस्ट शरीर के निचले भाग की शक्ति को मापता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूसरा है आर्म कर्ल टेस्ट, यानी बाजू मोड़ने का परीक्षण। तो जब आप बाजू मोड़ते हैं तो इसका क्या उद्देश्य होता है? यह इसका उद्देश्य होता है कि ऊपरी भाग की शक्ति सहन क्षमता का मापन करता है, स्ट्रेंथ एंड एंडोरेंस का मापन करता है। यह वरिष्ठ नागरिकों की कार्यात्मक पुष्टि को जांचने के लिए डिजाइन किया गया है, जो घरेलू कार्यों व वस्तुओं को उठाने तथा ले जाने जैसे कार्य करने हेतु आवश्यक है। डंबल का भार जो है पुरुषों के लिए आठ पाउंड होता है आर्म कर्ल अप में, ठीक है। एंड नेक्स्ट है, तीसरा है आपका chair seat and reach test. इसमें क्या किया जाता है कि चेयर पर बैठ लिया जाता है और अपने दोनों घुटनों को सीधा कर लिया जाता है और हम ऊपर से बैठे बैठे चेयर में सीट बैठ जाएंगे। उसके बाद हम जो हमारा जो पैर का एंकल होता है, जो हमारे पैर की उंगलियां होती हैं, उस एंकल के आगे तक अपने दोनों हाथ को ले जाएंगे, यानी कि सीट एंड रीच, यानी उंगलियों तक पहुंचेंगे बैठ करके। तो यह क्या करता है, यह शरीर के निचले भाग की लचकता को मापन करता है, शरीर के निचले भाग की, ठीक है, फ्लेक्सिबिलिटी एंड लचकता को मापता है। तीसरा है दोस्तों, चौथा है आपका बैक स्क्रैच टेस्ट, यानी जैसे कि दोनों हाथ को आप एक दोनों हाथ को पकड़ते हैं पीछे ले जा करके, तो यहाँ पे आपको कंधों की लचकता मापा जाता है, इसमें कंधों की फ्लेक्सिबिलिटी मापा जाता है। एंड पांचवा है आठ foot up and go test. पांचवा क्या है, आठ foot up and go test. तो यहाँ पे देखेंगे पांचवा नंबर पर आठ foot up and go test, इसका उद्देश्य होता है समन्वय क्षमता तथा फुर्ती का मापन करना। तो आठ foot up and go test यह दोस्तों समन्वय क्षमता तथा फुर्ती का मापन करता है, चलते जैसे चलते समय फुर्ती तथा संतुलन का मूल्यांकन करता है। एंड छठा है एंड लास्ट है छः मिनट रन वॉक। तो आप समझ गए होंगे, कई बार आप क्वेश्चन का आंसर दे चुके हैं। छः मिनट रन वॉक जो है वह एरोबिक पुष्टि या सहन सहन क्षमता यानी एंडोरेंस या कार्डियो रेस्पिरेटरी एंडोरेंस की माप करता है। तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं, मैंने एकदम शॉर्ट में बताई जो आपके एग्जाम से पूछा जाता है, पूरे डीप में नहीं गई हूँ। अब कभी मौका मिलेगा तो मैं इसके एक एक जो एक्टिविटी है सभी को डिटेल में बताऊंगी। तो जितना आपको एग्जाम में पूछा जाएगा उसका मैं पूरा बता दी हूँ, इससे बाहर नहीं आएगा। तो दोस्तों I hope कि आपको एक छोटे से वीडियो में इस चीज़ को समझ में अच्छे से आया होगा। ये छः के छः एक्टिविटीज़ आपको याद हो गए होंगे, ठीक है। तो ये छः के छः एक्टिविटीज याद हो गए होंगे। Chair stand test, Arm curl test, chair sit and reach test, back scratch test, आठ foot up up and go test, छः मिनट वॉक टेस्ट, ये सभी आपके senior citizen fitness test के अंतर्गत आते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में करंट अफेयर्स के साथ कुछ इम्पोर्टेंट जो आपके एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।